नमस्कार दोस्तों, मैं परी तलाटी डिवाइन कनेक्शन की टीम से आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। और आज का हमारा topic tarot reading, tarot card readings पे है। अ, अ, दोस्तों, Tarot card reading एक बहुत ही अ, जाना माना और नोन लाइक टॉपिक है। बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे कि जो लाइक तोते से कार्ड्स को उठा के लाइक आपके सामने रखते हैं और ये टॉपिक पे काफ़ी हँसी पात्र चीज़ें भी रही है लाइक इन द पास्ट. अगर लाइक लोग इसको बहुत ज़्यादा Tarot कार्ड्स को सीरियसली नहीं लेते, इसीलिए मैं आज आपसे Tarot कार्ड्स के बारे में बात करने को आई हूँ। तो आ, सबसे पहले तो हम ये समझें कि Tarot कार्ड्स है क्या। तो Tarot कार्ड्स एक माध्यम है, लाइक कार्ड के फॉर्म में हम divine से कनेक्ट करके वो कार्ड्स को इस तरह से यूज़ कर सकते हैं रीडिंग्स के लिए कि जो हम अपने कानों से और आँखों से देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, परमात्मा की वो लैंग्वेज जो परमात्मा और गॉड यू कैन से कि जो हमसे कन्वे करना चाहते हैं वो Tarot card के थ्रू हमको कन्वे कर सकते हैं। तो इस लाइक इस Workshop में हम लोग क्या सिखाते हैं tarot में, जब हम सिखाते हैं, हम लोग रीडिंग्स भी करते हैं और हम ये कोर्स भी सिखाते हैं। तो पहले कोर्स की बात करते हैं। तो कोर्स में देर आर सेवेंटी नाइन कार्ड्स, तो सेवेंटी नाइन कार्ड्स होते हैं tarot के। तो उसमें पॉजिटिव, नेगेटिव, न्यूट्रल कार्ड्स वगैरह हम सारी चीज़ें आपको सिखाते हैं कि किस तरह से आप कार्ड को देखते हो और वो चीज़ किस तरह से आपकी लाइफ में एक अगर ये कार्ड आ रहा है <clears throat> तो आपका ये इम्पैक्ट है, अगर ये पास्ट पास्ट में ये कार्ड आ रहा है, प्रेजेंट में ये कार्ड आ रहा है, फ्यूचर में ये आ रहा है, पर्सनालिटी में आ रहा है, गाइडेंस में आ रहा है, कौन सा कार्ड कहाँ पे आ रहा है, तो उसको किस तरह से रीड करना, कार्ड्स को कैसे कनेक्ट करना। बिकॉज़ सिंपली अगर कार्ड को देख लेंगे तो वो मोनोटोनस हो जाएगा, मैकेनिकल प्रोसेस हो जाएगा। तो हर कार्ड के साथ आपका क्या कनेक्शन है, हर कार्ड लाइक कार्ड तो सेम ही है, उसका स्टोरी आप अलग वे में इंटरप्रेट कर सकते हो। तो हर कार्ड आपको क्या बोलता है वो हम लोग सिखाते हैं। हम लोग आपको ये भी सिखाते हैं कि divine से कैसे कनेक्ट करके वो ऊर्जा को आप कार्ड में लेकर आओ Tarot कार्ड्स में, और फिर उसका आप रीडिंग और इंटरप्रिटेशन करो। तो इससे क्या है कि आपकी समझ भी बढ़ेगी कार्ड्स को लेकर, ठहराव होगा आपके अंदर और आप अच्छे से प्रॉपर वे में गाइडेंस और प्रिडिक्शन कहाँ तो खुद का कहाँ तो दूसरों का कर सकते हैं।
और रीडिंग्स में हम लोग जब tarot card देखते हैं, रीड करते हैं किसी पर्सन का, तब हम लोग ये देखते हैं कि पर्सन के एग्जैक्ट क्वेश्चंस क्या है। बहुत बहुत ज़रूरी है दोस्तों कि बहुत प्रिसाइज रहना यहाँ पे एग्जैक्टली कि भाई मुझे शादी सपोजिंग करनी है तो लाइक किस तरह की लड़की है, या अगर मेरे पास तीन ऑप्शन है, तीन लड़कियाँ हैं, तो इस तरह से हम ऑप्शंस देखकर रीडिंग कर सकते हैं कि कौन सी लड़की इस पर्सन के लिए बेस्ट सूटेड रहेगी, या फिर कौन सी जॉब, या फिर किस तरह का डिसीजन, या आउट ऑफ कंट्री जाना या सेम कंट्री में रहना, आगे करियर में क्या परस्यू करना, या फिर हमारे चक्रास के बारे में भी हमको पता चलता है कि किस तरह से हमारे सेवन चक्रास प्लेस्ड है, हमारे ऑर्गन्स किस तरह से काम कर रहे हैं, कौन सा दिन हमारे लिए अच्छा रहेगा, कौन से लकी लाइक कलर्स हमारे लिए लकी रहेंगे। तो ये सारी चीज़ें आप खुद अपने हाथों से लाइक हम लोग रीडिंग्स में भी देखते हैं आपके लिए, और अगर आप सीखते हैं तो ये चीज़ आप खुद करना भी सीखते हैं। तो ये करीबन तीन से चार दिन का ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों वर्कशॉप रहता है tarot रीडिंग्स का। तो श्योर लाइक और ये वर्कशॉप के बाद आप एक स्ट्रॉन्ग पर्सन बन के बाहर आते हैं, आपके डिसीजन मेकिंग में बहुत फ़र्क पड़ता है। The way you take life, the way you see things will be different, और एक पॉजिटिव एनर्जी का प्रवाह आपके साथ हमेशा रहेगा। जितना जितना आप कार्ड में रीडिंग में पावरफुल होते जाएंगे, उतना उतना लाइक फ्यूचर का आपको क्लैरिटी भी मिलेगा और आपको आगे क्या करना है, divine आपको किस तरह से गाइड कर रही है, कर रहे हैं, वो भी आपको पता चलेगा। तो फॉर मोर डिटेल्स आप डेफिनेटली नीचे दिए गए नंबर्स पे कांटेक्ट करें और हमारा वेबसाइट है divineconnections999.com, उस पर विज़िट करें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं, धन्यवाद।